एक सौ बहत्तर साल बाद महाशिवरात्रि 18 फरवरी को बन रहा दुर्लभ महासंयोग। इन सात राशियों की लगने वाली है लॉटरी। दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि इस बार की महाशिवरात्रि पर ऐसी कुल सात राशि वाले लोग हैं जिनकी अब किस्मत चमकने वाली है। ये सात राशि वाले जातक अब धन से मालामाल बनने वाले हैं। तो वहीं ऐसी कुछ विशेष राशियां भी हैं जिनको मध्यम लाभ देखने को मिलेगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि महाशिवरात्रि का पर्व भगवान शिव की आराधना के लिए खास महत्व रखता है। जितने भी जो श्रद्धालु हैं, जो भक्त हैं उनके, वो इस महापर्व के लिए साल भर से इंतजार करते हैं। इस दिन भगवान भोलेनाथ को खुश रखने के लिए भक्त व्रत और पूजन आराधना करते हैं ताकि उनकी पूरी मनोकामना हो सके। ऐसी मान्यता कि इस दिन भगवान शिव का माता जगत जननी पार्वती से विवाह हुआ था। दोस्तों, इस बार की शिवरात्रि बहुत ही ज़्यादा खास रहने वाली है, क्योंकि इस बार एक सौ बहत्तर सालों के बाद ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग इस बार की महाशिवरात्रि पर बन रहे हैं। साथ ही कई सारे महाशुभ संयोग एक साथ बन रहे हैं। बताना चाहेंगे कि इस बार की महाशिवरात्रि पर सर्वार्थ सिद्ध योग, अमृत सिद्ध योग और शिव नामक योग भी बन रहा है। दोस्तों, महाशिवरात्रि का पावन पर्व कई सारे शुभ संयोग एक साथ बनने से महाशिवरात्रि पर कुछ विशेष राशि वालों की अब लॉटरी लगने वाली है। इन राशियों को अब धन से मालामाल बनने से कोई नहीं रोक सकता। इस वीडियो में उन्हीं राशियों के बारे में हम विस्तार से चर्चा करेंगे। तो अगर आप महादेव को सच्चे हृदय से मानते हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखेगा हर हर महादेव। महाशिवरात्रि की आप सभी दर्शकों को हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, महादेव के नाम पर एक लाइक तो बनता है और इस वीडियो को आप अधिक से अधिक अपने दोस्तों को भी शेयर जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि इस बार की जो महाशिवरात्रि है 2023 की, वो 18 फरवरी दिन शनिवार को पड़ रही है। जी हाँ दोस्तों, 18 फरवरी दिन शनिवार को महाशिवरात्रि पड़ रही है और इस दिन कई सारे शुभ संयोग एक साथ बन रहे हैं, जिसके कारण महादेव की कृपा कुछ विशेष राशियों पर पड़ने जा रही है। दोस्तों, इन राशियों की किस्मत अब भगवान भोलेनाथ की कृपा से चमकने वाली है। महाशिवरात्रि का त्यौहार फाल्गुन महीने की कृष्ण पक्ष चतुर्दशी तिथि को मनाई जाएगी। बता दें कि इस बार ये महाशिवरात्रि का पावन पर्व 18 फरवरी दिन शनिवार को है। इस दिन आप सुबह यानी कि सुबह से ही नहा धोकर अपने नित्य कर्मों से निवृत्त होकर स्वच्छ वस्त्र धारण करें, फिर महादेव का आप यानी कि स्मरण करें। दोस्तों, इस दिन आप महादेव के ओम नमः शिवाय मंत्र का पूरे दिन जाप करें। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि प्रत्येक कार्य में सफलता दिलाते हैं महादेव। कोई भी मांगलिक अनुष्ठान आदि भी कार्य कर सकते हैं इस दिन। जो भी संकल्पित कार्य हैं वो भी कर सकते हैं। बेहतर परिणाम महादेव की कृपा से प्राप्त होगी। दोस्तों, इस दिन कोई भी शुभ कार्यों का फल मनुष्य को अधिक से अधिक मिलता है। बता दें कि इस बार की ये महाशिवरात्रि यानी कि 18 फरवरी दिन शनिवार को पूरे दिन रहेगी और ये महात्योहार बहुत ही शुभ योग में बन रहा है। इस दिन शिव नामक योग, अमृत सिद्ध योग और सर्वार्थ सिद्ध योग भी बन रहे हैं। दोस्तों, इस दिन भगवान को बेल धतूरा और साथ ही साथ बैर और जौ की आपको, यानी जौ अगर हो तो वो भी आप उनको जो गेहूं की तरह बालियां होती हैं वो भी उनके ऊपर आप चढ़ाएं शिवलिंग पर। दूध, कच्चा दूध चढ़ाएं, चढ़ाएं, मिश्री चढ़ाएं, धतूरा, बेलपत्र, सफ़ेद पुष्प चढ़ाएं और उनकी सबसे प्रिय वस्तु भांग जरूर चढ़ाएं। दोस्तों, इन विशेष शुभ संयोगों के कारण, क्योंकि इस दिन कई सारे शुभ संयोग एक साथ बन रहे हैं, जिसके कारण महादेव की कृपा इन राशियों को सबसे ज़्यादा मिलेगा। इन राशियों का भाग्य अब सबसे ज़्यादा चमकेगा। खासकर इन सात राशियों को अधिक से अधिक यानी कि फायदा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, चलिए आपको बता दें कि आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन-कौन से जिनकी हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। दोस्तों, बता दें कि सबसे पहली जो राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि को आप लोगों को इस दौरान धन अर्पित करने के नए अवसर मिलने वाले हैं। अगर आप स्टूडेंट हैं और नौकरी की तलाश कर रहे हैं तो यह समय आपके लिए काफ़ी बेहद अच्छा रहेगा, उत्तम रहेगा। महादेव की कृपा बरसेगी। जी हाँ, वहीं जो लोग पहले से नौकरी कर रहे हैं और किसी बड़े कंपनी में शिफ्ट करना चाहते हैं उनके लिए यह समय काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। महादेव की कृपा से शिफ्ट हो जाएंगे, शुभ रहने वाला है। दोस्तों, बता दें कि इन राशि वालों को महादेव की कृपा से अब काफ़ी ज़्यादा लाभ देखने को मिलेगा। आपके बिजनेस में और व्यवसाय में बिक्री तेजी से देखने को मिलेगी, उछाल देखने को मिलेगा। बता दें कि अगली जो राशि आती है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के आपको बता दें कि जो लोग नया बिजनेस खोलने की सोच रहे हैं वर्तमान में उन्हें लाभ होगा। नए बिजनेस व्यापार में नया मुकाम हासिल करेंगे। कोई बड़ा काम करना चाहते हैं तो उनके लिए ये शिवरात्रि का समय काफ़ी ज़्यादा शुभ रहने वाला है, फलदायी रहने वाला है। दोस्तों, इसमें नए ज़मीन प्रॉपर्टी की शुरुआत करेंगे, साथ ही घर निर्माण करेंगे, गाड़ी वाहन की खरीदारी करेंगे, नए चीज़ों की खरीदारी करेंगे, कुछ अच्छे योग बन रहे हैं। लगातार सफलताएं प्राप्त होंगी, अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। मन चाहे सफलता मिलने से, महादेव की कृपा बरसने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। तो ये महाशिवरात्रि आपके लिए काफ़ी लकी रहेगी। अब अगली तीसरी जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर कन्या राशि की। कन्या राशि का आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकेगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, अधूरे कार्यों का पूरा करेंगे। इसमें आपको कई पॉजिटिव फल मिलेगा। बेरोजगारों को इस दौरान नौकरी अवश्य प्राप्त होगी और इस दौरान आप किसी कानूनी विवाद का निपटारा भी हो जाएगा। इस दौरान आपकी इनकम में बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, साथ ही चल रही पुरानी समस्या से छुटकारा मिलेगा। महादेव की कृपा बरसेगी, महादेव की कृपा से आपकी आमदनी बढ़ेगी।
लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। अब अगली राशि आती है दोस्तों, बता दें वो है यहाँ पर कर्क राशि। कर्क राशि के आपको बता दें कि इस समय किस्मत चमकेगी, भाग्य का उदय होगा, महादेव की कृपा से इनकम में बढ़ोतरी होगी, धन लाभ के प्रबल योग बन रहे हैं, अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे, मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी। महादेव की कृपा से इस बार की महाशिवरात्रि आपके लिए काफ़ी शुभ रहने वाली है। लगातार आमदनी बढ़ने से मन काफ़ी प्रसन्न रहेगा। कार्य क्षेत्र में भी इजाफा प्राप्त होकर लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। जो कुछ कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करेंगे। धन व्यापार में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, प्रत्येक कार्य आसानी से पूरे होते नजर आएंगे। इसमें जो भी निर्णय लेंगे, जो भी फैसला करेंगे, उसमें आपको सफलता अवश्य मिलती नजर आएगी। साथ ही नए व्यापार की स्थापना कर सकते हैं। बैंकिंग के क्षेत्र में अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। बैंक में अगर कोई कार्य नहीं बन पा रहा था तो वो कार्य बनता हुआ नजर आएगा। प्रत्येक कार्य बनेंगे। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि का तो बता दें कि इसमें किस्मत चमकेगी, भाग्य का उदय होगा, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा, अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। जो भी निर्णय लेने हैं वो ले सकते हैं, महादेव की कृपा से वो पूरा होगा। साथ ही नए जॉब की संभावना बन रही है, नए बिजनेस व्यापार की संभावना बन रही है और घर परिवार में सुख सुविधा की बढ़ोतरी होगी, संतान की प्राप्ति होगी, जीवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा। जीवन साथी से आपके संबंध काफ़ी मधुर बने रहेंगे। कार्य क्षेत्र में लगातार इजाफा प्राप्त होगा, लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। जो कुछ भी कार्य नहीं बन पा रहे थे, जो कुछ कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करेंगे। कार्य क्षेत्र में लाभ होगा, अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। इसमें आपकी आमदनी बढ़ेगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा और कुछ विशेष कार्य भी पूरे होंगे। इसमें आपके कार्य क्षेत्र में अधिक से अधिक लाभ देखने को मिलेगा, फायदा देखने को मिलेगा। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। धन की स्थिति अच्छी रहेगी, मजबूत देखने को मिलेगी। लंबे समय से अधूरे कार्यों को भी पूरा करेंगे। साथ ही व्यापारियों के लिए काफ़ी खास रहेगा, व्यापार में आपको अधिक से अधिक वृद्धि देखने को मिलेगी। अब जो अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें छठवीं, वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि को बता दें कि इसमें महादेव की कृपा बरसेगी, कई कार्य क्षेत्रों से लाभ होगा, अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे। अभी तक अगर कोई कार्य नहीं बन पा रहा था तो वो कार्य भी बनता हुआ नजर आएगा। और बता दें कि ये महाशिवरात्रि आपके लिए काफ़ी शुभ रहेगी। नए यानी कामों की शुरुआत करेंगे, साथ ही प्रॉपर्टी वगैरह की शुरुआत करेंगे। विदेश की यात्रा होगी, विदेशी कंपनी से लाभ होगा। विदेश में अगर कोई कार्य रुका हुआ था तो वो भी पूरा होगा महादेव की कृपा से। साथ ही बता दें कि संतान की तरक्की से कामयाबी से मन प्रसन्न रहेगा। संतान की ओर से कोई गिफ्ट वगैरह, उपहार स्वरूप कुछ भेंट वगैरह मिल सकता है। अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे, मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी। प्रत्येक कार्य आसानी से बनते हुए नजर आएंगे। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे। अभी तक अगर कोई कार्य अधूरे थे, पेंडिंग थे तो उसे पूरा करेंगे। व्यापारियों के लिए काफ़ी खास रहेगा, व्यापार में वृद्धि देखने को मिलेगी।
और कुछ अधूरे कार्य भी पूरे होंगे। प्रत्येक कार्यों में सफलताएं प्राप्त होंगी। लंबे समय से पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे, मनचाही सफलताएं प्राप्त होंगी। अभी तक अगर कोई कार्य नहीं बन पा रहा था तो वो कार्य भी बनता हुआ नजर आएगा और आमदनी के स्रोत बढ़ेंगे। लगातार बिजनेस व्यापार में वृद्धि होगी। प्रत्येक कार्य आसानी से पूरे होंगे। लंबे समय से पेंडिंग कामों को भी पूरा करते हुए नजर आएंगे। कार्य क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। अभी तक अगर कोई कार्य नहीं बना था तो वो भी बनेगा और साथ ही बिजनेस व्यापार की तरक्की बढ़ेगी, कई क्षेत्रों से लाभ होगा। और अब अंतिम राशि आती है वो है यहाँ पर मीन राशि। मीन राशि को आपका भाग्य चमकेगा, महादेव की कृपा बरसेगी। कुछ अधूरे कार्यों को पूरा करेंगे, घर परिवार में अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे, व्यापार में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। तो इन सात राशियों पर महादेव की कृपा बरसेगी। इन सात राशियों का भाग्य तेजी से चमकेगा। इन सात राशियों के ऊपर महादेव की जमकर बरसेगी कृपा। तो दोस्तों कमेंट में जरूर लिखेगा हर हर महादेव। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय महादेव।